Good evening my dear friends, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे John Keats के बारे में। उत्तराखंड लेक्चरर अगर मेंस के सिलेबस की बात करें तो John Keats भी हमारे सिलेबस में हैं। इससे पहले हमने वर्ड्सवर्थ, अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन और राजा राव, इन पे हम वीडियोस बना चुके हैं। अगर इस बार की बात करें तो इससे पहले भी हमने लेक्चरर का कोर्स यहाँ पे कवर करा रखा है, तो उन वीडियोस को भी आप वॉच कर सकते हैं। और आने वाले टाइम में आपको यहाँ पे सीरीज़ देखने को मिलेगी एक, जो कि एमसीक्यू सीरीज भी रहेगी और बायोग्राफी भी हम डिस्कस करेंगे। तो John Keats की अगर हम बात करें, ठीक है, John Keats जो है रोमांटिक एज से बिलोंग करते हैं और रोमांटिक एज आपको पता है, रोमांटिक एज के अगर टाइम पीरियड की हम बात करें 1798 से लेके 1837 तक का जो पीरियड है इसको, अ, रोमांटिक एज यानी कि के नाम से जाना जाता है। ठीक है, लिरिकल बैलेड के पब्लिकेशन के साथ ही स्टार्ट होता है और 1837 से फिर यहाँ पे हमें आगे जो है 1901 तक विक्टोरियन एज देखने को मिलती है। ये हम लिटरेरी एजेस वाले पीरियड में डिस्कस कर चुके हैं। अब इसमें हम इस बारे में ज़्यादा बात ना करते हुए हम सीधे सीधे John Keats पे आएंगे। ठीक, John Keats में आप देख सकते हैं क्या क्या चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिल रही हैं। इनके अगर बर्थ की बात करें तो इनका जन्म हो रखा है मूरगेट, लंदन, इंग्लैंड में। ठीक है, लंदन इंग्लैंड में इनका जन्म हो रखा है, इंग्लिश नहीं है, लंदन इंग्लैंड है। ठीक, तो मूरगेट लंदन इंग्लैंड में इनका जन्म हो रखा है। कब हो रखा है? थर्टी फर्स्ट अक्टूबर नाइन, अ, सेवनटीन नाइन्टी फाइव, इकतीस अक्टूबर सत्रह सौ पचानवे को इनका जन्म हो रखा है। और डेथ की अगर बात करें, इटली रोम यानी कि पेपल स्टेट्स करके आप देख सकते हैं, यहाँ पे इनकी डेथ हो रखी है ट्वेंटी थ्री फेब एटीन ट्वेंटी वन को, तेईस फरवरी अठारह सौ इक्कीस में इनकी डेथ हो जाती है। यानी कि कहने का मतलब यह है सत्रह सौ पचानवे में इनका जन्म होता है, अठारह सौ इक्कीस में इनकी डेथ हो जाती है। ठीक, तो आप लगाइए इक्कीस साल ये हैं। ठीक, और यहाँ पे भी ट्वेंटी थ्री फेब यानी कि शुरुआत में ही अठारह सौ इक्कीस की इनकी डेथ हो जाती है फरवरी के महीने में। और ये है, अ, नाइनटीन, अ, सेवनटीन नाइन्टी फाइव, इकतीस अक्टूबर है। तो यहाँ पर अगर बात करें लगभग लगभग पच्चीस साल यहाँ पर, वैसे तो आप देखेंगे ट्वेंटी वन और फाइव आप ऐसे काउंट करेंगे तो ट्वेंटी सिक्स जाएगा, लेकिन ट्वेंटी फाइव ईयर अगर आप, उम, जैसे सिस्टमेटिकली मंथ्स के बेस पे जाएंगे तो लगभग लगभग ट्वेंटी फाइव ईयर्स। ठीक है, एक्यूरेट आप इसको निकाल सकते हैं ट्वेंटी फाइव, यानी कि ही died of tuberculosis at the age of twenty five. ये आपको पॉइंट दिया भी हुआ है, ही died of tuberculosis. Died of होता है, देखिए ये देखिए जब किसी बीमारी से बात करते हैं तो डाइड ऑफ होगा। टीबी यानी कि जिसको बोलते हैं क्षय रोग, इसके कारण इनकी डेथ हुई थी ट्वेंटी फाइव में। ठीक, और इसमें आगे देख सकते हैं he was an English, English तो थे, ठीक है, इसके साथ साथ इंग्लिश पोएट थे, कहने का मतलब है English poet and second generation of romantic poets, second generation के रोमांटिक पोएट्स भी थे। ठीक।
जनरेशन जैसे फर्स्ट जनरेशन और सेकंड जनरेशन की आपने बात सुनी होगी रोमांटिक पोइट्स के, उनके बेस पे भी हमने जो है एमसीक्यूज यहाँ पे डिस्कस कर रखे हैं। एमपी टेट सीरीज में आप देख सकते हैं। फर्स्ट जो जनरेशन के रोमांटिक पोइट्स थे उन पे अलग बना रखी है हमने, सेकंड जनरेशन के जो रोमांटिक पोइट्स हैं उन पे अलग, ठीक है। Along with Lord Byron and जो है पीबी शैले, यानी कि पर्सी बिश शैले करके, ठीक। तो ये हमें दिया हुआ है किसके साथ, सेकंड जनरेशन के थे और सेकंड जनरेशन में उनके साथ कौन कौन थे, लॉर्ड बायरन और पीबी शैले की बात यहाँ पे चल रही। इनके लिए एक पॉइंट और कहा जाता है, last to born first to die. अगर रोमांटिक, अगर सेकंड जनरेशन के रोमांटिक पोइट्स की बात करें तो लास्ट में इनका जन्म, सबसे लास्ट में इनका जन्म होता है, last to born first to die, ठीक, last born first to die इनको बोला जाता है। यानी सेकंड जनरेशन के पोइट्स की अगर इनकी बात करें तो इनका जन्म जो है सबसे लास्ट में होता है, लेकिन इनकी डेथ सबसे पहले हो जाती है, ठीक। ये चीज़ यहाँ पे इनके बारे में कही जाती है। इनके ब्रदर की अगर बात करें तो जॉर्ज कीट्स, ठीक, ये आपको नाम दिया हुआ है। आगे पॉइंट्स को डिस्कस करें जो मेन मेन पॉइंट्स हैं उसमें देखिए आप, इनकी डेथ होती है at the age of 25, 25 की एज में इनकी डेथ हो जाती है, ठीक। तो अब देख सकते हैं he died of tuberculosis at the age of 25। ये तो दिया है ट्यूबरक्लोसिस को, और कहीं कहीं पे ट्यूबरक्लोसिस ना देखिए कंजम्पशन करके दिया रहता है, ये चीज़ भी आप नोट डाउन कर सकते हैं। ये कंजम्पशन अगर दिया रहेगा तो भी एक ही चीज़ है, ठीक है, कंजम्पशन करके ये भी आपको देखने को मिल सकता है, कंजम्पशन करके, ठीक है। ट्यूबरक्लोसिस की जगह कहीं कहीं पे आपको कंजम्पशन भी देखने को मिल सकता है, तो आपको उसमें कहीं से कहीं तक कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक। इसमें अगले पॉइंट की ओर अगर बढ़ें, अगला पॉइंट क्या कहता है देखिए, नेक्स्ट पॉइंट हमारा कह रहा है he had a style heavily loaded with sensuality. तो इनकी अपनी जब अगर स्टाइल की बात करें, कहने का मतलब है he had a style heavily loaded with sensuality. ये किसके लिए जाने जाते हैं, सेंसुअलिटीज़ के लिए जान, जाने जाते हैं। सेंसुअलिटीज़ क्या होता है, इसमें हमने दिया है सेंसुअसनेस, यानी कि अगर सेंसुअसनेस की बात कहीं पे भी आती है तो आपको वहाँ पे जो है इतना सा आपके दिमाग में एक चीज़ आ जानी चाहिए कि सेंसुअसनेस की अगर बात होती है तो कीट्स, कीट्स जाने जाते हैं किसके लिए, सेंसुअसनेस के लिए। अब देखिए थोड़ा सा मेरे को इसको, इसका फॉन्ट छोटा करना पड़ेगा, अदरवाइज हम पूरा इसको कवर नहीं कर पाएंगे, ठीक। अब देखिए इसमें क्या है, सेंसुअसनेस क्या है, इज द क्वालिटी, एक इस टाइप का गुण है ये, गिविंग प्लेजर, जो प्लेजर देने के लिए किसको, टू दी सेंसेस को। ये किसको प्लेजर देता है, सेंसेस को। हमारे जो सेंस ऑर्गन है, यानी कि सेंस ऑर्गन का आपको पता होगा जिनको ज्ञानेंद्रियां बोली जाती हैं, जैसे आँख, नाक, कान, जीभ, त्वचा, ठीक है। ये पांच जैसे अगर सेंसेस की बात करें तो इनको प्लेजर देने के लिए, प्लेजर देने की क्वालिटी है, quality of giving pleasure to the senses. और सजेशन, या सजेशन देता है उनको ऑफ फिजिकल और सेक्सुअल प्लेजर। किसका, फिजिकल यानी कि शारीरिक या जो सेक्सुअल जो प्लेजर है इसका जो है सजेशन देता है या इसका प्लेजर उनको देता है, किसको, सेंसेस को हमारे, ठीक। इसको सेंसुअसनेस कहा जाता है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। सेंसुअसनेस क्या है, अगर कीट्स जब कहीं पे भी सेंसुअसनेस की बात आती है या इसकी मीनिंग की बात आती है तो आप इजीली इसका आंसर दे पाएंगे। इसका उद्देश्य ये था। अगला पॉइंट अगर बात करें इन 1819, 1819 की अगर बात की जाए, ठीक है, इससे पहले 1817 में अगर बात करें, 1817 में, 1817 से रिलेटेड एक पॉइंट और बता रहा हूँ मैं आपको। 1817 में क्या हुआ था, जो कीट्स हैं इनके लिए एक, कीट्स और इनके साथियों के लिए एक टर्म कॉइन किया गया था, कॉकनी स्कूल ऑफ पोइट्री। क्या किया गया था, कॉकनी स्कूल ऑफ पोइट्री, ये जो है टर्म जो है कॉइन किया गया था, ठीक है। कॉकनी स्कूल ऑफ पोइट्री ये कब यूज किया था पहली बार, 1817 में इसको यूज किया गया था, 1817। 1817 कौन सी डेट है, जब जो है एस टी कॉलरिज का बायोग्राफिया लिटरेरिया आया हुआ है, ठीक है। 1817 में ही जो है एस टी कॉलरिज यानी कि सैमुअल टेलर कॉलरिज का बायोग्राफिया लिटरेरिया आ रखा है, ठीक है। उसकी पब्लिकेशन की डेट भी 1817 है, तो आपको याद रखना है। और Cockney school of poetry term भी कॉइन किया गया था 1817 में। किसमें कॉइन किया गया था, was first used in 1817 by Blackwood's. ध्यान देना है, ब्लैकवुड्स, ब्लैकवुड्स एडिनबर्ग मैगजीन करके, इसको आपको ध्यान देना है, एडिनबर्ग मैगजीन, ठीक। ब्लैकवुड्स एडिनबर्ग मैगजीन में यूज किया गया था 1817 में, क्या, कॉकनी स्कूल ऑफ पोएट्री करके ये टर्म। अब जो टर्म था ये यूज किया गया था डिस्क्राइब करने के लिए ग्रुप ऑफ रोमांटिक पोएट्स, जो रोमांटिक, आ, जो पोएट्स थे या जो एसेस थे उनको डिस्क्राइब करने के लिए ये टर्म कॉइन किया गया था। जो गैदर्ड होते थे कहाँ पे, who gathered in London around Leigh Hunt, Leigh Hunt ये इनके इर्द गिर्द, कहने का मतलब Leigh Hunt, H U N T, ठीक, ले हंट, जो ले हंट के इर्द गिर्द जो है, आ, जो है गैदर होते थे, इकट्ठा होते थे। अब जिसमें अगर बात करें कौन कौन से आते हैं, जिनमें हमारे John Keats तो आते ही आते हैं, ठीक। अब ये जो कॉकनी स्कूल ऑफ पोइट्री है इसमें किस किसको, कौन कौन से पोइट्स आते हैं, John Keats हो गए, ले हंट हो गए, ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें पीबी सैले, पीबी सैले, ठीक है, पीबी सैले और विलियम हेजलिट, विलियम हेजलिट यानी कि एसेस्ट की बात चल रही है, ठीक है, ये एसेस्ट भी हैं। विलियम हेजलिट पे भी वीडियो बनी हुई है, फिर से आपको एक नए उसमें देखने को मिलेगी। यहाँ पे कुछ नए पॉइंट्स उसमें हम ऐड करके लाएंगे, ठीक, पुरानी वीडियोज़ को भी आप वॉच कर सकते हैं। तो ये हैं जो पोइट्स जिनको कॉकनी स्कूल ऑफ पोएट्री यानी कि टर्म जिनके लिए कॉइन किया गया था 1817 में ब्लैकवुड्स एडिनबर्ग मैगजीन में। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब बात आ रही थी 1800 कब की, 19 की। तो 1819 की बात करें, John Keats wrote five fame, five of his जो है फेमस ओड्स, पांच इनके फेमस ओड्स हैं, ठीक है। सिक्स ग्रेट ओड्स भी आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन हम यहाँ पे फाइव ग्रेट ओड्स की ही बात कर रहे हैं। 1819 की बात हमारी चल रही है, ठीक। तो इसमें आप देख सकते हैं these odes included, in odes की अगर बात करें तो इनमें हमारे पास कौन-कौन से ओड्स थे। Ode on a Grecian urn, ठीक है, ode on indolence, ode on melancholy, ode to a nightingale, ode to Psyche. तो हमारे पास इसमें ये पांच जो हैं ओड्स हैं, जिसमें हम बात करें G I M, G I M, ठीक है। इसके अलावा बात करें एन पी, तो ये है G I M N P करके हमारे पास है। तो कैसे बना सकते हैं हम इसको, पिन पिंग, देखिए कैसे बना सकते हैं, पिन पी आई एन तो हमारे पास हो गया, और M G, pin G M ऐसे करिए या पिन एम जी करिए, पिन जी एम करके हम बना सकते हैं, पिन जी एम करके। पी से साइके, ई से आई से इंडोलेंस, एन से जो है आपका, अ, नाइटिंगल, और जी से ग्रेशन अर्न, और एम से आपका क्या हो जाएगा, एम का मतलब मेलनकली हो गया। तो ऐसे आप याद कर सकते हैं, आप अपनी कोई भी एक शॉर्ट ट्रिक बना सकते हैं। तो जी I am N P करके हमने बताया, या पिन जी एम करके, पी फॉर साइके बता दिया, I for indolence, P N for आपका जो है नाइटेंगल हो गया, ओड टू नाइटेंगल, और इसके अलावा जी फॉर ग्रेसन अर्न और एम फॉर यहाँ पे आपका हो जाएगा क्या, मेलनकली। ये आपको याद रखना है। अब इनके पहले ओड की बात आती है, पहले नंबर का ओड जो है तो कौन सा है, first ode, ode on a Grecian urn करके।
नेक्स्ट अगर बात करें, नेक्स्ट जो पॉइंट हमने लिखे हैं उसमें क्या लिखा है, Endymion. Endymion is poem by John Keats. Endymion एक पोएम है John Keats की जो कि पब्लिश हो रखी है 1818 में, ये आपको ध्यान रखना है। इंडिमियन जो है कब पब्लिश हो रखी है, 1818 में। इंडिमियन जो है एक और भी है, ठीक है, एक इंडिमियन नाम की क्रिएशन एक और भी है, वो किसकी है आप बताएंगे, वो यूनिवर्सिटी विट्स में से एक है जो उनमें से एक, ठीक है, इंडिमियन करके। लेकिन ये तो पोम की बात चल रही है, उसका जॉनरा अलग है, ठीक। इसमें बाई जेलेन एंड हैसे करके आपको देखा है, of Fleet Street in London. कहाँ पब्लिश हुआ, Jelen and Hessey of Fleet Street in London में इसको जो है पब्लिश किया गया। John Keats dedicated this poem to Thomas Chatterton. अब जो इंडिमियन पोम है ये पूछा जा सकता है कि ये किसको डेडिकेटेड है, ये टॉमस चैटरटन को डेडिकेटेड है। अब बात करें आगे इस पोम की, this poem begins with the line a thing of beauty is a joy forever, जो कि हमारे पास क्लास ट्वेल्थ में है, N C E R T English की बात करें तो उसमें a thing of beauty is a joy forever, तो ये लाइन यानी कि इसमें इस लाइन के साथ इसकी शुरुआत होती है, ये इसमें दिया हुआ है, ठीक। इसके अलावा अगर बात करें तो ये मेन मेन पॉइंट्स थे जो हमने यहाँ पे डिस्कस किए। अब बात करें ओड्स। ओड्स क्या है, ओड एक जॉनरा है जो कि क्या है, बोल सकते हैं ओड एक जो है टाइप ऑफ पोम है, एक पोम का ही ये टाइप है जो क्या करती है, सेलिब्रेट करती है या ग्लोरीफाइज करती है किसी पर्सन को, glorifies a person, place, event, idea और अदर सब्जेक्ट, ठीक। एक टाइप ऑफ पोम है ओड, और जो कि सेलिब्रेट करती है या ग्लोरीफाइज करती है किसको, पर्सन, प्लेस, इवेंट, आइडियाज या अदर थिंग्स को, ठीक है, अदर सब्जेक्ट्स को ये जो है ग्लोरीफाई करने का काम करता है। ओड के ओरिजिन, अगर इसके ओरिजिन की बात करें, ओड जो है originated in ancient Greece. Ancient Greece में जो है ये जो है ओरिजिनेट हुए थे, ठीक। तो और कभी कभार ये भी पूछ लिया जाता है ओड जो है, the word ode comes from Greek word, हमने बताया था ग्रीक वर्ड से इसकी ओरिजिन हो रखा है, ग्रीक वर्ड, ठीक। तो इसमें अगर बात करें तो वो वर्ड कौन सा था, ग्रीक वर्ड जो था एडेन करके था, ये वर्ड था एडेन करके, A I D E I N, Aiden करके, और जिसका मतलब क्या होता है, टू सिंग, जिसका मतलब क्या हो जाता है, टू सिंग। बस ये मेन मेन पॉइंट्स थे जो हमने यहाँ पे डिस्कस किए। मिलते हैं अगली वीडियो में जिसमें हम क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे, और क्वेश्चन आंसर इसी में आपको दिए हैं, देखिए आप देख सकते हैं इसमें लगभग लगभग हमारे पास यहाँ पे 68 यानी कि 70, मोर देन 70 क्वेश्चंस हैं, तो कोशिश हमारी रहेगी हंड्रेड क्वेश्चन जो है हम John Keats पे कंप्लीट करें, फिर आपको ये सीरीज यहाँ पे देखने को मिलेगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, हैव अ गुड नाइट। आप देखिए थोड़ा सा टाइम देख लीजिए, इलेवन फिफ्टी थ्री ऑलरेडी हो चुका है, टाइम नहीं मिल पाता है, फिर भी हमारी कोशिश ये रहती है कि हम कंटिन्यू जो है एक उसको बनाए रखें। तो आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो। मिलते हैं अगली वीडियो में, हैव अ गुड नाइट।